तो bulletin की शुरुआत करते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav आज Samajwadi Rath Yatra की शुरुआत कर रहे हैं और अब से बस थोड़ी ही देर में अखिलेश की रथ यात्रा की शुरुआत लखनऊ के लॉ मार्ट मैदान से होगी। पार्टी अध्यक्ष मुलायम सिंह यादव रथ यात्रा को हरी झंडी दिखाएंगे। लखनऊ के लॉ मार्ट मैदान में समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं की भारी भीड़ जुट गई है और रथ यात्रा को लेकर कार्यकर्ताओं में खासा उत्साह भी है। दरअसल लखनऊ के अलग अलग इलाकों से होकर सी एम अखिलेश की रथ यात्रा शाम छह बजे उन्नाव पहुंचेगी। रथ यात्रा का थीम है विकास से विजय की ओर। Akhilesh Yadav विकास रथ यात्रा के जरिए पांच साल में किए अपने विकास के कार्यों को जनता तक पहुंचाएंगे।
लोग आ रहे हैं, देखिए विधायक जी से कितने साथियों को लेकर आए अपने साथ। मैं चाहूंगा कि
तो सी एम Akhilesh Yadav की यात्रा को लेकर सुरक्षा व्यवस्था भी काफी चाक चौबंद की गई है। लखनऊ से लेकर भारी पुलिस बल की तैनाती की गई है, जिसमें दो डी आई जी, छह एस पी, तीस ए एस पी, साठ डी एस पी, साठ एस एच ओ, नौ सौ हेड कांस्टेबल, चार हजार कांस्टेबल और बीस कंपनी पी ए सी की लगाई गई है। और चलिए रुक करते हैं लखनऊ से, हमारे साथ हमारे संवाददाता विवेक जुड़ गए हैं। विवेक, अब से बस थोड़ी ही देर में इस रथ यात्रा को हरी झंडी दे दी जाएगी। विकास रथ यात्रा है ये, और जिस तरह से अभी आप वहां मौजूद हैं, थोड़ी देर बाद यहां हरी झंडी दी जाएगी। क्या कुछ अभी आप देख पा रहे हैं, किन किन पड़ावों से होकर गुजरेगा सी एम का यह काफिला?
देखिए, इस वक्त मैं लामाटीनर ग्राउंड पर हूँ। सबसे पहले यहाँ का नज़ारा दिखाना चाहूँगा दर्शकों को कि किस तरह का माहौल है। लामार्ट ग्राउंड में समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं का आना अभी चल ही रहा है। आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी संख्या में यहाँ पर समाजवादी पार्टी और Akhilesh Yadav के खासतौर पर समर्थक यहाँ पर जुटे हुए हैं और लगातार आ रहे हैं। मैं आपको बताऊं कि लामार्ट की तरफ आने वाली तमाम सड़कों पर इस वक्त जाम लगा हुआ है। तमाम गाड़ियां, हजारों की संख्या में गाड़ियां हैं जो Akhilesh Yadav के काफिले के साथ साथ जाएंगी। नौ बजे के आसपास मुख्यमंत्री यहाँ पर आएंगे, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। यह भी संभावना है कि मुलायम सिंह यादव और शिवपाल यादव ये दोनों ही साथ में आएंगे और उसके बाद मुलायम सिंह यादव यहाँ से हरी झंडी दिखाएंगे। अभी फिलहाल जो समाजवादी रथ है जिसको लेकर के मुख्यमंत्री यहाँ से चलेंगे वो इस मैदान में नहीं आया है, उसका इंतजार किया जा रहा है। पुलिस का काफी तगड़ा इंतजाम है, पूरी प्रशासनिक मशीनरी यहाँ पर है, प्रमुख सचिव गृह, D G P, A D G, law and order, I ji zone और उनके नीचे के सारे अधिकारी इस वक्त इसी ग्राउंड में मौजूद हैं और इंतजाम देखे जा रहे हैं। ड्रोन कैमरा लगा हुआ है कि कहीं कोई बद इंतजामी ना रह हो जाए। जैसा कि समाजवादी पार्टी के कार्यक्रम में अक्सर पहले देखने को मिला है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है। अब से थोड़ी देर पहले यहाँ भी बैरिकेडिंग तोड़कर लोग उधर से इधर आ गए। बहुत मना करने के बावजूद सभी लोग चाहते हैं कि Akhilesh Yadav को करीब से देखें। मंच की भी तस्वीर मैं आपको चाहूंगा कि दिखाया जाए। मंच पर इस वक्त नरेश उत्तम, कुछ सरकार के मंत्री यहाँ पर मौजूद हैं, कुछ एम एल सीज मौजूद हैं और सबसे प्रमुख बात यह है कि वो नेता जिनको समाजवादी पार्टी से कुछ दिनों पहले बर्खास्त किया गया था, वो सारे नेता इस वक्त मंच पर दिख रहे हैं। चाहे वो आनंद भदौरिया हो, चाहे वो सुनील साजन हो, मोहम्मद आबाद हो, ये सारे नेता इस वक्त आपको मंच पर दिख रहे हैं। और जैसे जैसे मुख्यमंत्री के आने का वक्त करीब आएगा और सारे नेता मंच पर दिखाई देंगे। इंतजार किया जा रहा है मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav का कि वो आते हैं और फिर उसके बाद समाजवादी विकास रथ पर बैठकर उन्नाव की तरफ रवाना होंगे।
बिल्कुल, तो थोड़ी देर में मुख्यमंत्री यहां पहुंचेंगे, हरी झंडी इसको दिखाई जाएगी और विकास रथ पर सवार होकर फिर जनता तक अपने पूरे पांच सालों का जो ब्यौरा है वो दिया जाएगा, जनता की बातों का जवाब। ये बताइए विवेक, वहां क्योंकि इतनी तादाद दिख रही है लोगों की, कार्यकर्ताओं की, किस तरह का उत्साह उनमें देखा जा रहा है और साथ ही साथ क्योंकि रथ यात्रा जिस तरह से आज होकर गुजरेगी तो कहीं ना कहीं शहर की रफ्तार भी इस रथ से थम जाएगी, उसके लिए किस तरह के इंतजाम है?
देखिए, ट्रैफिक का इंतजाम तो काफी जबरदस्त किया गया था, लेकिन आज सुबह ही मैंने देखा कि वो सारे इंतजाम फेल हो गए हैं। खासतौर से सुबह बच्चों के स्कूल का टाइम होता है तो स्कूल जिस रूट पर मुख्यमंत्री की रथ यात्रा निकल रही है उस रूट पर सारे स्कूल बंद कर दिए गए हैं ताकि बच्चों को कोई परेशानी ना हो। लेकिन फिर भी जो इंतजाम होने चाहिए थे ट्रैफिक के लखनऊ शहर में वो वैसे नहीं है, जिसकी वजह से जगह जगह जाम लगा हुआ है और लोगों को आने जाने में दिक्कतें हो रही हैं। आज चूंकि वर्किंग डे भी है, ऑफिसेज भी खुले रहेंगे और तकरीबन वही टाइम होगा जब लोगों लोगों को ऑफिस आना होता है और मुख्यमंत्री का विकास रथ भी यहाँ से निकलेगा, तो थोड़ी बहुत दिक्कतें ज़रूर होंगी। लेकिन फिर भी पुलिस ने कोशिश की है कि ज़्यादातर लोगों को परेशानी ना हो। इसी के मद्देनज़र आज तमाम स्कूलों को लखनऊ में बंद भी किया गया है।
हम्म विवेक, ये बताइए, क्योंकि रथ यात्रा पूरी तरह से हाईटेक सुविधाएं हैं इसमें, और अगर सी एम के काफिले की बात करें जो जहां जहां जिन जिन पड़ावों से होकर गुजरेगा, ये कहां कहां से होकर गुजरेगी रथ यात्रा?
देखिए, यहाँ से ये, ये मूव करेंगे और उसके बाद गोमती नगर होते हुए शहीद पथ पकड़ेंगे। शहीद पथ से सीधे फिर वो कानपुर रोड उन्नाव की तरफ निकल जाएंगे। हालांकि शहीद पथ पर ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं होती, वहाँ का ट्रैफिक तो ज़्यादा आसान होगा, लेकिन शहर के अंदर यानी शहीद पथ से लेकर लामार्ट ग्राउंड के बीच में जो सड़क है वो उस पर भीड़ भाड़ रहती है, लोगों का आना जाना रहता है, तो वहाँ से जो लोग गुजरेंगे उनके लिए दिक्कतें ज़रूर होंगी।
जी चलिए, शुक्रिया विवेक ये तस्वीरें हमसे हम तक पहुंचाने के लिए।